वेलकम बाक जनाब, एडुकेशन की बात अब करेंगे, हमारे हाँ नॉर्मली बच्चों के एडुकेशन अपर फोकस किया जाता है, बहुत सार ऐसे अधारे हैं जो काम भी करें, लेकर इसके साथ सब बच्चों की ग्रूमिंग कितनी जादर जुरूरी है, इस पर भी आज हम कॉलेज लाइफ है, इनुवर्सिटी लाइफ है, तो बच्चों की एडुकेशन और उनकी ग्रूमिंग पर हम बात करेंगे, उसके लिए हमारे मेहमारे में जोईन कर चुके हैं, प्रफेसर जफर जमाल है, जो के गवर्मेंट, MAO कॉलेज के प्रिंसिपल है, और उसके साथ साथ एरम तारिक होंगी, जो के एडुकेशनिस्ट हैं, दोनों को वेल्कम करेंगे, ताइंक्यू सो मुश पकावे, सबसे पहले तो प्रफेसर आपकी जानेब आएंगे, हम बच्चों के तालीमी मेयार की बात करें, आप उसको किस तरह से डिफाइन करेंगे, देखे ताली ये एक यक तरफा तसवर है, कॉम्पिटेंसिज के साथ जो उसका शौरी पहलू है, कि आप उसे कुछ इस तरह की शौरी आगाही दे, कि जिन्दगी के मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से, मुख्तलिफ सिचुएशन के हवाले से, वो कुछ अपना नुक्ता नजर बना सके औ और उसमें सही तरह का अमल कर सके, तो लेकिन नॉर्मली हमारे हाँ, एजुकेशन को जो फॉर्मल सेंस है, कि कैरियर उसका बेतर है, कैरियर में सीजी पीए बेतर है, या इसके साथ कुछ परसनेलिटी स्किल्स उसने सीख लिये, सिर्फ उसको मदे नजर रखा जाता है, जो और टेचर्श की तरह से भी, यही है कि क्या रीड़ क्या है, मेरा क्योंके तालुक से है, मेरे स्कूल या रूसरे स्कूल का कंपरजन इसी तरीके से किया जाएगा, कि यह अदारा मेट्रिकुलिशन के रिजल्ट कैसे दे रहा है, इनका क्या रिजल्ट रहता है, आया तर्भीयत कहां है इसका कुछ पता नहीं यानि जब मेरे मैं पढ़ती थी या टीचिंग में जो मेरे उस्ताद जिनने मैं कहूं जिनसे मैंने सीखा ये सब उनका कहना ये था यानि आप से कोई 25 साल पहले भी वह इस बात पर अफसोस किया करते थे और शायद मुझे अस समझ भी नहीं आती थी कि बहुत अफसोस इस बात पर वो करते थे जो मुझसे सीनियर थे कि आज तालीम को तर्भीयत से अलग कर दिया गया है जबके उर्दू लेंग्विज में तालीम और तर्भीयत एक वर्ड कंसिडर किया जाता था तो लेकिन अब तालीम रह गई तर् ना घरों में और ना कुछ हमने कल्चर ऐसा बना लिया कुछ महाल ऐसा बना लिया कि हमने खुद ही तालीम को तर्भीयत से अलग कर दिया और हम तर्भीयत भूल गए चाहे वो अखलाकी है चाहे वो रिलिजिस है रिलिजिस तो हमारा अर्मिला यह हाल हो गया है कि सर भी मु तो इसको फिफ्टी फिफ्टी और ऐसा भी है कि इन दोनों सब्जेक्स में अगर किसी की सप्ली आगी कोई रह गया तो नो प्रॉबलम उसको वो दे देगा किसी भी वक्त से निकल जाएगा तो उसको डिग्री मिल जाएगी लेकिन अगर वो इंग्लिश में रह गया है या कि तो उसको फिर साब कुछ ही रिपीट करना पड़ेगा तो यहां से तर्भीयत हम क्या बात करेंगे ठीक हो गया इरम यही से बात करेंगे आपकी जाने बाएंगे जैसे एरम में भी का कि हमाने तर्भीयत का जो लावस है वो बिल्कुल लिलग कर दिया गा पहले अगर देख जो कमर्शलिजम का अलिमेंट आया उसे एक चीज़े कहीं पीछे रह गई हैं देखे कुछ हर सबाज में तबदीलियां आती हैं अगर कमर्शलिजम आया है तो हमें इसको समझना है इसकी जो तबदीलियां आई है या उनके मताबिक या उनको मदे नजर रखते हुए कुछ तबदीलियां हमें करनी पड़ती हैं अब पूरे अपने अज्यूकिशन सिस्टम में एक में बात की वजाहत करना चाहूंगा कि यह जो हम तालीम और तर्बियत का लफज कि कठे हैं यह असल में थोड़ा सा एक मानो में पुराना और क्लासिकल कॉंसेप्ट है इसमें चाइल्ड रूड और स्कूल लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है उसमें लेकिन जो एजूकेशन में जिसे हम तर्बियत कहते हैं वो जामे लफज हैं उसमें आपके अस्थेटिक्स भी इन्वाल्व हैं उसमें आपकी जितनी अबिलिटीज हैंगे जी अस्थेटिक आपकी आपकी कल्चिरल आपके सोशल नॉम्स आपकी सिविक सेंस ये तर्बियत का लफज कवर नहीं किसी तरह करता और इन मानों में हम जा हायर सता पे तर्बियत का लफज इस तरह इस्तामाल भी नहीं करते और तर्बियत का लफज बनादी तोर पे जो हमारा फैमली में वो चीजें उस तरह से रहे नहीं रहीं जासे मैडम ने का अब एक तो ये था कि जो स्कूल है उन में से कुछ चीजें वो कमपंसेट करें तो बहुत सारे जो तरबियत का element है वो school level तक होता है higher universities में आप उसकी compensation नहीं कर सकते हैं तलीम में problem ही यह है कि अगर school में कुछ चीजें मिस हो गई तो आप college में नहीं कर सकते college university में कुछ चीजें मिस हो गई तो आप career की life में नहीं कर सकते हैं तो इसलिए यह एक overall concept है इस पे curriculum में जरूरी है कि आपकी कुछ इस मनलब जिसे हम co curricular या extra curricular के हैं उस concept की पूरी depth को समझना चाहिए वो पूरी depth apply करना चाहिए अब पूरा ऐसा नहीं हो रहा जैसे मैडम नहीं कहा कि वो सिर्फ low career के लिए पढ़ते हैं इसलिए यह aspect society में से भी खतम हो गए पेरेंट बिगरेंट बलके मैं तो उसे neurotic anxiety टाइप कहूँगा जो parents में है competition anxiety है शदीर कि समकी competition anxiety में यह होता है कि आप चीजों की बड़ डेफ्ट नहीं समझ रहे होते के बच्चे को कि उदर लेके जा रहे हैं तो parents school को का जो सही word एक बोला जाता है school means दर्सगा जो हमारी language दर्सगा में तालीम नहीं है वहां पर तर्भीयत भी साथ-साथ है अब हम जो face करते हैं वो यह करते हैं अब देखें matriculation में बच्चे कहां तक पहुंच गए 1100 मार्क में जैसे अभी result आया 9th का जो first semester है total 505 marks में से बच्चा 501 तक तो पहुंच गया वो तो तो तालीम उसने ले ली जो required थी अधारे को और जो parents को at the same time यही बच्चा इसे class में बैठना नहीं आता इसे teachers से बात करने की मैं तो कहूंगी के तमीज या manners नहीं है definitely वो घर में भी ऐसा करता है अब हम उसको स्कूल में तो बताएंगे या कुछ अगर स्कूल में बताया तो parents आ जाएंगे parents आके कहेंगे बच्चा हमारा उसका result ऐसे आया आप यूं नहीं उसको snap करेंगे बही स्नाप नहीं किया आपके बच्चे की personality का हिस्सा है ये no doubt वो बहुत intelligent है वो आखरी हद तक तो पहुंच गया 505 में से 501 नंबर ले रहा है और कहां जाएगा वो लेकिन इस ये चीज मिसिंग है उसकी personality ये बिल्कुल सारी चीजों पर हावी हो जाती है जैसे सर ने कहा कि अगर ये बच्चा कॉलेज में जाएगा तो अब कॉलेज के पास टाइम नहीं है कि अब इस चीज पे इस आसपेक्ट पर काम करेगा यूनिवर्स्टी में जाएगा तो और पकी उसकी आदाद हो जाएग बहुत काम अब जब मैं अगर ये देखू ना स्कूल लाइफ में हाडली 20% पेरेंट्स ऐसे मिलेंगे जिने मैं ये कह सकती हूं कि ये रोल मॉडल है और मैं उनको को कोड़ भी करती हूं और सम्टाइम मेरी कोशिश होती है इनके साथ मीटिंग उस वक बुलाईजाए जिन पेरेंट्स को मैं चाहती हूं कि वो इन्हें सुनें उनसे गाइडलाइन लें ये चीज़ बहुत मिसंग है और ये बढ़ती जा रही है ये लम्हा फिक्रिया है सोचना चाहिए जो भी जिमादारान है उन्हें ठीक होगा एक चोटा सा मैं मैडम ने नुक्ता उठाया था व हमारे कुडिकुलम में बन्यादी सब्जेक्ट है होना भी चाहिए हम सब मुसल्मान हैं लेकिन ये जंप्शन के हम इसलामियात या इस तरह का कोई सब्जेक्ट शामल करके अगर उनमें शौरी तबदीली लें और शौरी तबदीली वो आपके बिहेवियर को भी मतासर करें कि ये गलत है आप 50 की पढ़ा रहे हैं आप 100 की पढ़ा लें आप 200 की पढ़ा लें नौलिज आ जाएगा वो आयात रट लेंगे लेकिन क्या बिहेवियर तबदीली आएगा नहीं बिहेवियर तबदीली की शरायत बिल्कुल मुक्तलिफ होती है तो इसलिए कि हमें सोचना पढ़ता है कि कोई भी सब्जेक्ट है वो पूरी स्कीम में आपने 50 रखना है 25 रखना है मुझे तो ऐसे लगता है कि मुतालिय पाकिस्तान मलब उसकी रिपिटिशन कई बार हर स्टेज पे उनको प्रफेशन में जाते हैं पिर भी उनको कुछ चीजा इस तरह की दुबारा पढ़नी पढ़ती है तो यह सोचना पढ़ता है कि कोई साय उसका आपने अपने अवराल सिस्ट्म की बात की हम जरा दोहरा तालीमी लिसाब जो हम कहते हैं कि प्राइविट स्कूल में बच्चों को अलग एजुकेशन दी जाती है कि आपका तालोग गर्मेंट से और आप से तो उस पे भी हम दोनों का मौकफ ले लें कि क्या लगता है कि यह भी इंपक्ट डालता है सबसे पहले आप से डोग प्रफिस्टा देखिए मैं इसका बारे में थोड़ा सा जो में स्ट्रीम तिंकिंग है उससे थोड़ा सा मुक्तलिफ सोचता हो ना देखिए एक सता तक कि कई बार रियासत अपने सिस्टम में अथनी तेजी से तबदीली नहीं ला सकती जितनी तबदीली अगर आप अपने सिस्टम को ओपन रखें कि जिस तरह आप कोई बाकी आपकी इंडस्ट्री है या कोई और चीज़े हैं वो बाहर से असराद लेगती हैं वो उसको कि यहाई हों किलास डिफ्रेंस की सीनस में एक सेंस में कोंटिबिएशन भी है कि इतनी यह को कैडर कर रही है coughing कॊछ कॉंसेब्स हैं तो इसलिए हमें को जब भी डील करना है इस में हमें ऐग खास अंधाज में अ एक्स zwischen एक्रिमेंटेशन की गूजाएश हनी चाहिए कि अबी एक openness की गुंजाइश, experimentation की गुजाइश ज़ूर हो जाएगे ता कि तबदीलियां आती रहे, यह बहुत जलूरी है. सर की बात को थोड़ा आगे बढ़ाऊंगी कि स्टेट की responsibility बहराल है, चाहे private institutions हैं या government के हैं, same syllabus का होना, खाब है, एक मेरा Allah करे के जब तक मैं है इस शोबे में हूँ, ऐसा हो जाए, मैं यहाँ पे अपने मुल्क के ऐसे भी एक private school system को से मेरा experience है, जहाँ पे, would you believe me, के जहाँ पे national anthem morning assembly में नहीं होता, जहाँ पे morning assembly में कोई अखलाकी बात नहीं होती, वो gather, वो होंगे वहाँ पे gather होंगे बच्चे, उसके बाद अगर तो principal ने कुछ words कहने हैं, तो well and good, otherwise they will go to the classes, यह उनका होता है, व्यादि उस system में आप मेरा वतन मजमून नहीं लिखवा सकते, आप काइद आजम या इकबाल पे मजमून नहीं लिखवा सकते, मैं कंट्री पे आप वहाँ पे नहीं करवा सकते, यह वहाँ पे नहीं है, यह क्यों के यह हम international requirements हैं, उनको meet कर रहे हैं, तो इसकी हमें जरूरत नहीं है, यह state की बैरहा responsibility है, कि वो इस तरह कि स्टान चेक और बैल हज़त अनस रज़िदा अन्हों बहुत चोटी एज में आप स्टान की सोबत में आ गए थे, उनको परवरिश किया, हमारे नभी पाक ने, तो उनसे रिवायत है, कि हज़त अनस नहीं कहा, कि आप स्टान चोटा था, बड़ा हुआ, मुझे पूरी जिंदगी में किसी काम कर तर्बियत बच्चे के लिए है, वहां मौफजा नहीं है, वहां पे सिर्फ तर्बियत है, अच्छा एरम इस पात को यहीं से कांटिन्यू करेंगे, हम एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजर होंगे, जिनाव हम बच्चों के एजुकेशन, उनके ग्रूमिंग के हवाले से बात करें, डिस्काशन कांटिन्यू करेंगे, आप देखते रहे हैं, जागू लहुद